अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Assam Krishi TV चैनल का Sunday Comment Box में आप सभी का मेरे दिल से बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। तो दोस्तों काफी सारे लोग हमारा जो वीडियो है वो देखने के बाद भी खरगोश के बारे में अधिक जानकारी पाने के लिए कमेंट करते हैं और कमेंट करके कुछ क्वेश्चन करते हैं और उन क्वेश्चनों का आंसर मैं Sunday Comment Box में देने के लिए कोशिश करता हूँ। तो ये वीडियो एक Sunday Comment Box है, मतलब आप कह सकते हैं कि क्यू एन ए वीडियो है। तो आप लोग जो क्वेश्चन किया है उन क्वेश्चनों का आंसर मैं अभी देने वाला हूँ, सो वीडियो के साथ बने रहे। तो दोस्तों जो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है इस Sunday Comment Box के लिए, तो वो क्वेश्चन क्या है Rabbit इन्फो। उन्होंने क्वेश्चन क्या है, is breeding safe for rabbits. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है उन्होंने। तो Rabbit के लिए ब्रीडिंग सेफ है और अनसेफ भी है। तो इस वक्त शायद आप लोग सोच रहे हैं कि ये कैसे आंसर हुआ, सेफ भी है अनसेफ भी है। दोस्तों आइए मैं आप लोगों को बहुत ही अच्छी तरीके से लॉजिक के साथ समझाता हूँ। तो देखिए, अगर आप अपने Rabbit को ब्रीडिंग करवाते हैं तो ये उनके लिए हेल्थ इशू का कारण भी हो सकता है। दोस्तों आप सभी को पता है Rabbit बहुत सालों तक जीता है। अगर कोई Rabbit ओनर अपने Rabbits को अच्छे तरीके से देखभाल करती है, अच्छी डाइट देती है, तो एक्चुअली वो जो खरगोश है वो 8 से 12 साल तक जी सकते हैं। लेकिन अगर आप उस खरगोश को ब्रीडिंग पर्पज के लिए यूज करेंगे तो हेल्थ इशू आएगा, क्योंकि Rabbit ब्रीडिंग करने से या बच्चे देने से बहुत ही वीक हो जाते हैं। खरगोश का जो लाइफ टाइम है वो कम हो जाते हैं। Rabbit के लिए ब्रीडिंग सेफ है, मैं इसलिए कहा कि अगर कोई बंदे को Rabbit के ब्रीडिंग के बारे में काफी जानकारी है, एक प्रेग्नेंट Rabbit की देखभाल कैसे करना चाहिए, प्रेगनेंसी के द्वारा क्या क्या खिलाना चाहिए, क्या न्यूट्रिशन की जरूरत होती है, अगर ये सब कुछ वो जानते हैं तो बंदा अपने Rabbits को ब्रीडिंग करवा सकते हैं। तो दोस्तों आप लोगों में से बहुत सारे लोग कहते हैं कि मैं ब्रीडिंग प्रमोट करता हूं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर कोई बंदा मुझे क्वेश्चन करता है कि सर खरगोश कितने महीने होने के बाद ही बच्चे देना शुरू करते हैं, तो इसके आंसर मुझे देना ही पड़ेगा। तब मैं आंसर देता हूँ कि पाँच छह महीने के अंदर ही बच्चे देने के लायक होते हैं, लेकिन आठ या दस महीने होने के बाद ही ब्रीडिंग के लिए यूज करना चाहिए। तो क्या मैं यहाँ पर कुछ गलत बताया, आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बुरोदा, उन्होंने क्वेश्चन क्या है, Rabbit उसके बच्चे के ऊपर पोटी कर दे तो बच्चे मर जाएगा। तो एक मादा खरगोश कभी भी अपने बच्चे के ऊपर पोटी या शोषण नहीं करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सतीश सिंधी, सर मेरा Rabbit बच्चे देने वाले हैं, वो बच्चे देने के बाद उसके बच्चे को दूध कब पिलाए, please reply in Sunday comment box, please please please. तो ज्यादातर मादा खरगोश क्या करती है, बच्चे जन्म देने के बाद ही तुरंत अपने बच्चे को दूध पिलाती है। अगर आप लोग कभी भी नोटिस करते हैं कि आपका जो खरगोश है वो अपने बच्चे को जन्म देने के बाद ही दूध नहीं पिलाया, तो आपको मादा खरगोश को पकड़कर या किसी भी हालत में पिलाना होगा, नहीं तो बच्चे मर जाएंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अफराज गेमिंग, अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। मेरा फीमेल Rabbit प्रेग्नेंट है, वो हाउस की टाइल्स खोद रही है, दीवार खोद रहा है, मैं क्या करूं, please reply Sunday comment box, please please please. तो टाइल्स टाइल्स लगा हुआ जो रूम है उसको तो खोद नहीं पाएगा, है ना। तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अपने खरगोश को जमीन में रखें ताकि वो बिल बनाकर बच्चे को जन्म दे सके। अगर आप जमीन में नहीं रखना चाहते हैं तो रूम के अंदर ही एक नेस्ट बॉक्स तैयार कीजिए ताकि वहां पर मादा खरगोश बच्चे को जन्म दे सके। नेक्स्ट क्वेश्चन रीता साव, सर क्या हम Rabbit को किशमिश खिला सकते हैं? तो आप अपने Rabbits को किशमिश खिला सकते हैं, Rabbit के लिए सेफ है, न्यूट्रिशन से भरपूर है, मिनरल से भरपूर है, बट ज्यादा शुगर होने के कारण बहुत ही कम मात्रा में खिलाना होगा, नहीं तो हेल्थ इशू हो सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मोंटी डॉग समथिंग, क्या खरगोश को ककड़ी खिला सकते हैं? यस, Rabbit के लिए ककुम्बर सेफ है एंड अगर आपका खरगोश पानी नहीं पीते तो समर सीजन में थोड़ा ज्यादा मात्रा में खिला सकते हैं। कहने का मतलब है कि एक छोटा सा ककड़ी का आधा हिस्सा आप अपने खरगोश को एक दिन में खिला सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पुष्पेंद्र कुमार, भाई मेरा Rabbit को मधुमक्खी ने काट लिया है तो मैं क्या करूं अब? तो तुरंत आप आपके आसपास जो वेट डॉक्टर है उनको दिखाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, साइबर हब, भाई आज मॉर्निंग में मेरा Rabbit को गलती से घर के बाहर चला गया था और उसको कुछ डॉग्स ने उसको पकड़ कर लिया, उसके 10-15 मिनट के बाद उसकी डेथ हो गई आज मॉर्निंग में। दोस्तों मैं आप लोगों को ऑलवेज रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अपने खरगोशों को प्रेडेटर से बचा के रखें, क्योंकि खरगोश के कोई सारे प्रेडेटर्स होते हैं। आप सभी को पता है खरगोश एक प्रे एनिमल है, वो प्रेडेटर को देख के ही बहुत ही डर जाते हैं, घबरा जाते हैं, इनका दौरा भी पड़ सकता है। मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करता हूँ आप अपने खरगोशों को प्रेडेटर से बचा के रखें, क्योंकि वो बहुत ही डरपोक जानवर है, बहुत ही कमजोर जानवर है एंड प्रे एनिमल तो है ही। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देवेंद्र मीना, क्या हम Rabbit के बच्चे के आंखों को हम जबरदस्ती से खोले क्या? ऐसा बिल्कुल मत कीजिए दोस्तों, ये गलत है। Rabbit का जो बच्चे का आंख है वो ऑटोमेटिकली एक या दो हफ्ते के अंदर ही खुल जाएगा, आपको जबरदस्ती खुलने की कोई जरूरत नहीं है, आई इन्फेक्शन भी हो सकता है, इस बातों को ध्यान में रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन दीपिका राजपूत, भाई ब्लैक एंड व्हाइट Rabbit के बेबी वन से फाइव डेज तक कैसे दिखते हैं, कैसे पता चले कि मेरा Rabbit बेबी किस कलर का है? तो दोस्तों खरगोश का जो बच्चे का जो कलर है, ठीक है, वो टोटली डिपेंड करते हैं उन बच्चों का जो पेरेंट्स है वो किस कलर के है। तो आप कह रहे हैं कि ब्लैक एंड व्हाइट, तो बच्चे जो है ब्लैक एंड व्हाइट ही होंगे, प्योर व्हाइट भी हो सकते हैं, ब्लैक भी हो सकते हैं, अदर्स कोई कलर होने का चांसेस बहुत ही कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट जो क्वेश्चन क्या है वो क्या है, डीजी रेजर, उन्होंने क्वेश्चन क्या है, खरगोश को चाउमीन खिला सकते हैं? बिल्कुल नहीं, आप खरगोश को फास्ट फूड नहीं खिला सकते हैं। तो फास्ट फूड में चाउमीन भी आते हैं, तो चाउमीन चाहे वो कुक्ड हो या अनकुक्ड हो, आप अपनी खरगोशों को नहीं खिला सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, फामिदा शेख, मेरी खरगोश बच्चे देने के बाद भी बाल नोच रही है, क्या करे, please reply, sorry help me बताइए। तो कुछ खरगोश ऐसा करते हैं, बच्चे जन्म देने से पहले ही छाती से बाल नोचती है, बॉडी से बाल नोचती है, ठीक है। एंड बच्चे देने के बाद भी बच्चे को ढकने के लिए फिर से अपने शरीर से बाल नोचते हैं। ये टोटली नेचुरल है, आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप बिंदास रह सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, आ, मिलते हैं हम दूसरा कोई वीडियो के साथ। एक्चुअली नेक्स्ट जो वीडियो होगा वो एक्चुअली ब्लॉग वीडियो होगा। सो चैनल के साथ जुड़े रहे। खुदा हाफिज।